दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा नौ के एनसीईआरटी के विज्ञान की किताब से परमाणु संरचना अध्याय के अंतर्गत आज हम पढ़ने जा रहे हैं द्रव्यमान संख्या यानी परमाणु भार, एटॉमिक मास के बारे में आज हम जानेंगे। एटॉमिक मास को जानने से पहले हमें कुछ बातें जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो एटॉमिक मास माने होता है द्रव्यमान संख्या, यानी सबसे पहले हमको परमाणुओं को जानना होगा। सबसे छोटा परमाणु हमारा होता है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का सबसे छोटा परमाणु होता है, इसका एक नाभिक होता है, इसमें एक प्रोटॉन होता है और जीरो न्यूट्रॉन होता है इसमें। अगला परमाणु हमारा है हीलियम। अगला परमाणु हमारा है हीलियम। तो हीलियम का एक नाभिक होता है, इसमें दो प्रोटॉन होते हैं और दो न्यूट्रॉन होते हैं और बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। हाइड्रोजन के बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है, आप जानते हैं। इसी तरह अगला परमाणु है हमारा लिथियम। लिथियम के नाभिक होता है, इसमें तीन प्रोटॉन होता है और चार न्यूट्रॉन होता है, बाहरी कक्षा में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। इस तरह से हमारा अगला होता है बेरियम। इसका, इसका नाभिक होता है बेरियम, बोरान, कार्बन। इस तरह से हमारे बहुत सारे 118 तत्वों की खोज हो गई है और वे परमाणु होते हैं। तो सबसे पहले हमको परमाणु को समझना है। तो द्रव्यमान संख्या क्या है, यानी एटॉमिक मास, द्रव्यमान संख्या हम निकालेंगे। ये जो कक्षा नौ में द्रव्यमान संख्या निकालना है एनसीईआरटी की किताब में, ये बहुत साधारण तरीका है। ग्यारह की किताब में एनसीईआरटी की दिया गया है अलग तरीके से द्रव्यमान संख्या निकालने का, और कक्षा नौ की एनसीईआरटी किताब में द्रव्यमान संख्या निकालने का सरल तरीका दिया गया है, जो कि आज हम जानेंगे। तो द्रव्यमान संख्या कैसे ज्ञात की जाती है किसी परमाणु की, ये हमारे क्या है परमाणु, इन सबको आप जानते हैं न्यूट्रॉन। तो द्रव्यमान संख्या होता है किसी भी परमाणु का जो हो, वजन होता है, ये जो परमाणु का भार होता है, द्रव्यमान माने भार, ये जो परमाणु का भार होता है, ये परमाणु का भार, हाइड्रोजन का भार अलग है, हीलियम का भार अलग है, इस तरह से लिथियम का अलग है। जितने भी 118 तत्व हैं सबका भार यानी वजन क्या होता है, अलग अलग होता है। तो अलग क्या होता है, तो इस परमाणु संख्या क्या है, पर द्रव्यमान संख्या क्या है, जो नाभिक में, ये किसी परमाणु के नाभिक में जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की जो संख्या होती है, यानी द्रव्यमान संख्या हमारा होता है, द्रव्यमान, द्रव्यमान संख्या जो होता है, द्रव्यमान संख्या प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों के योग के बराबर होता है। न्यूट्रॉन धन प्रोटॉन। नाभिक में जो न्यूट्रॉन होते हैं और जो प्रोटॉन होते हैं उनकी संख्या का योग क्या होता है? द्रव्यमान संख्या के बराबर होता है। यही द्रव्यमान संख्या के परिभाषा भी कह सकते हैं और इसे सूत्र भी कह सकते हैं। इसे क्या कह सकते हैं? सूत्र, द्रव्यमान संख्या का यह सूत्र है। लेकिन समझना भी हमको द्रव्यमान संख्या। ये जो परमाणु में क्या क्या होते हैं, किसी परमाणु में प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रॉनों का जो संख्या है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या साधारण भाषा में साधारण तरीके से हम कह सकते हैं, यदि कोई परमाणु है उसमें इलेक्ट्रॉन भी हैं, इलेक्ट्रॉन भी हैं, प्रोटॉन भी हैं और न्यूट्रॉन भी हैं, ये तीन हैं, तो इसका भार तीनों का योग के बराबर होना चाहिए। इनका भार प्रोटॉन धन न्यूट्रॉन धन इलेक्ट्रॉन। साधारण तरीके से तो हम कह सकते हैं कि प्रोटॉन न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन के योग के बराबर परमाणु का द्रव्यमान हो जाए, द्रव्यमान संख्या इस तरह से होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इस तरह से द्रव्यमान संख्या नहीं निकाला जाता है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या को नहीं लिया जाता है। जो द्रव्यमान संख्या निकालने के लिए केवल न्यूट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्या को लिया जाता है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या को छोड़ दिया जाता है इस तरह से। और क्यों छोड़ दिया जाता है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है वो बहुत हल्का होता है और इलेक्ट्रॉन के द्रव्य इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का असर उसके वो परमाणु के द्रव्यमान पर नहीं पड़ता है। यानी कहने का मतलब है किसी परमाणु का, चाहे लिथियम हो, हीलियम हो, हाइड्रोजन हो, उसमें इलेक्ट्रॉन जो होता है हम इस तरह समझ सकते हैं, इलेक्ट्रॉन क्या होता है? भारहीन होता है, भारहीन होता है। किस कंडीशन में? द्रव्यमान संख्या निकालते समय। जब किसी परमाणु की द्रव्यमान संख्या निकाली जाती है तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नहीं लिया जाता है, क्योंकि माना जाता है द्रव्यमान संख्या निकालते समय इलेक्ट्रॉन पर का भार का असर नहीं होता, उसका भार यदि जोड़ देंगे तो उसके भार की ज़रूरत नहीं होगी, यदि जोड़ देते हैं तो गलत आएगा, उसका भार आता ही नहीं। जो नाभिक का जो वजन होता है वही पूरे परमाणु का वजन के बराबर होता है। साधारण भाषा में कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन क्या होता है? भारहीन होता है। तो इस तरह से हम समझेंगे कि द्रव्यमान संख्या क्या है। द्रव्यमान संख्या किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग के बराबर द्रव्यमान संख्या होता है। तो इसमें हमको तीन चीज़ें पता है, द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या को हम ए से लिखा जाता है, ए से भी लिखा जाता है और प्रोटॉन को, न्यूट्रॉन को एन से, प्रोटॉन को पी से। यानी किसी भी परमाणु का, किसी भी तत्व के परमाणु का दो चीज़ें पता है तो तीसरा हम ज्ञात कर सकते हैं। यदि किसी तत्व का, यदि इसका परमाणु भार द्रव्यमान संख्या पता है, इसकी द्रव्यमान संख्या यदि नौ है तो न्यूट्रॉनों की संख्या नौ में से तीन गया कितना हो जाएगा, नौ में से तीन गया चार, सॉरी पाँच होगा। इसका परमाणु भार कितना हो, नौ हो तो पाँच चार नौ हो जाएगा, ये पाँच पाँच तिसारी। इसका परमाणु भार आठ हो और इसकी प्रोटॉनों की संख्या तीन हो तो आठ में से तीन गया तो पाँच हो जाएगा। इस तरह से हमारा यदि इसमें हमारे न्यूट्रॉनों की संख्या पता हो और प्रोटॉनों की संख्या पता हो तो इसका द्रव्यमान संख्या दो दो चार हो जाएगा। इस तरह से यदि किसी भी तत्व का परमाणु में न्यूट्रॉन दो पता हैं तो तीसरा हम आराम से निकाल सकते हैं। कहीं जोड़ना पड़ेगा और कहीं घटाना पड़ेगा। और द्रव्यमान संख्या को और परमाणु परमाणु क्रमांक को हम इस तरह से लिखते हैं। कोई तत्व यक्स है, यहाँ क्या लिखा जाता है उसका परमाणु, नीचे लिखा जाता है परमाणु, परमाणु संख, परमाणु संख्या, नीचे परमाणु संख्या लिखा जाता है और इधर इस साइड या इस साइड इधर द्रव्यमान संख्या लिखा जाता है, द्रव्यमान संख्या। इस तरह से द्रव्यमान संख्या को लिखा जाता है।